Miui 14 के game turbo 5.0 का एक नया अपडेट आया है जिसमें बहुत सारे नए चेंजेस देखने को मिले हैं। जहां पे गाइस आज हम लोग टेस्टिंग करने वाले हैं कि Voice Changer में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिले हैं और कौन-कौन से नए फीचर्स ऐड हुए हैं। जहां तक Xiaomi की इंफॉर्मेशन आई है चेंज लॉग के हिसाब से गाइस इसमें बग फिक्सेस किए गए हैं और थोड़ी सी ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिली है जिसकी हम लोग आज टेस्टिंग करने वाले हैं। और आप इस गेम लॉन्चर को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो उसके बारे में भी गाइस बात करेंगे, बट उससे पहले इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैंने जो लेटेस्ट सिक्योरिटी APK है उसको अपडेट करके रख लिया है। तो इसका जो सिक्योरिटी वर्जन है गाइस वो मैं आपको आगे बताऊंगा, बट उससे पहले गाइस चेकआउट कर लेते हैं कि game turbo 5.0 में जो बग फिक्सेस है उसमें चेंजेस क्या आए हैं। तो सबसे पहले गाइस चेक करते हैं इसका ओपनिंग एनिमेशन। तो जैसे गाइस आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि पुराना वाला ही एनिमेशन है, बट यहाँ पे हम लोग चेकआउट करेंगे कि क्या हमें कोई नया यूआई या कोई नया फीचर देखने को मिला है सेटिंग सेक्शन में। उसके बाद गाइस हम लोग चेकआउट करेंगे Voice Changer को। तो सबसे पहले गाइस जाते हैं हम लोग सेटिंग सेक्शन में। यहाँ पे आपको पुराने ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि गेम सेटिंग्स देखने को मिल जाती है जिसको जनरल सेटिंग भी बोलते हैं, परफॉर्मेंस मोड्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे गाइस आप लोग और गेम्स को भी ऐड कर सकते हो, उसका ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एनहांस एक्सपीरियंस का भी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं जो कि आपको वही पुराने वाले चार देखने को मिल रहे थे। बाकी गाइस अभी तक इंटरनल यूआई में जो सेटिंग में कोई ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं, जो कि मैंने सारे ऑप्शन यहाँ पे चेकआउट कर ही लिए हैं। फिर भी गाइस यहाँ पे मेमोरी एक्सपीरियंस में चेकआउट कर लेते हैं तो कोई भी नई ऐप यहाँ पे ऐड नहीं की गई है। तो ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाती है कि गाइस सेटिंग सेक्शन में या यूआई में अभी तक इंटरनली तो कोई चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। बट गेम को ओपन करके भी गाइस चेकआउट कर लेते हैं गेम टर्बो को कि उसमें क्या चेंजेस आए हैं। तो यहाँ पे गाइस गेम हमारी ओपन हो चुकी है, साइड में हमें आइकन देखने को मिल चुका है, इसको हल्का सा स्वाइप करते हैं एंड then guys हमें देखने को मिल जाता है हमारा गेम टर्बो। इसकी भी गाइस लुक चेंज नहीं है। हाँ, अब जो बग्स थे यहाँ पे बूस्ट वाले एक्सपीरियंस में उसको चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे एफपीएस में दिक्कत आ रही थी कि यहाँ पे 31 की जगह आपको 25 देखने को मिल रहा था। तो अब गाइस यहाँ पे इसको फिक्स कर दिया है कि आपको जो ऑन स्क्रीन एफपीएस है वो आपको 31 देखने को मिलते थे और अब गाइस उसको चेंज कर दिया है जो कि आपको 60 देखने को मिल रहा है। तो अगर आप लोग एफपीएस वाली गेम्स खेलना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोगों को बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अगर हम लोग बीजीएमआई की बात करें तो उसमें भी गाइस 40 एफपीएस तक ही देखने को मिल रहा है मैक्सिमम फोन में। उसी के साथ ऊपर ऑप्शन भी देखने को मिलता था, मेमोरी क्लियर के वाले इश्यूज थे वो भी फिक्स हो चुके हैं। और यहाँ पे चेकआउट करते हैं गाइस बाकी फीचर्स भी। तो साइड में जो ऐप्स हैं गाइस उसमें इश्यूज आ रहे थे कि आप लोग ऐड नहीं कर पा रहे थे, एक्चुअली ऑप्शन ही नहीं आ रहा था, बट अब आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल चुका है। यहाँ पे आप लोग मल्टीपल ऐप्स को भी ऐड कर सकते हो। पहले गाइस बग्स आ रहे थे कि आपको प्लस का आइकन ही नहीं देखने को मिल रहा था, तो उसको फिक्स कर दिया गया जो कि अच्छी चीज़ है। नीचे भी गाइस आपको बाकी ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं, जहां पे गाइस आप लोगों को देखने को मिल जाता है यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल वाला, स्क्रीन लॉक वाला, यहाँ पे सैचुरेशन एडजस्ट कर सकते हो आप लोग गेम की, तो वो चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को मिली जाती है। यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है, तो आप इसे अपने हिसाब से ऑफ कर सकते हो। कैप्शन देखने को मिल जाते हैं आपको ऑन स्क्रीन, जो कि गाइस काफी अच्छे हैं। उसके नीचे आपको टाइमर देखने को मिल जाता है, इसको भी गाइस आगे चेकआउट करेंगे, बट उससे पहले जरूरी है हमारा Voice Changer, जहां पे गाइस आपको देखने को मिलता था कि आपकी जो वॉइस है वो चेंज नहीं होती थी, उसमें हल्के से ग्लिटर्स देखने को मिलते थे। तो चेकआउट कर लेते हैं गाइस कि सारी वॉइसेस ठीक हुई हैं कि नहीं, तो सारी वॉइसेस को चेक करते हैं यहाँ पे। Hello, subscribe to tech Stoker.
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 तो सारी वॉइसेस गाइस परफेक्टली वर्क कर रही है, कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली। जो इश्यूज थे गाइस वो फिक्स हो चुके हैं और आपको गाइस साउंड भी अच्छी देखने को मिल रही है। बट अभी भी गाइस जो लेडी वाली वॉइस है उसमें दिक्कत है। उसी के साथ गाइस ऊपर जो परफॉर्मेंस मोड ऑन ऑफ करने का बटन था गाइस वो भी वापस आ चुका है। आप लोग देख सकते हो कि टॉप कॉर्नर पे आपको वो बटन देखने को मिलता है, जिससे आप लोग सिंगल क्लिक में गाइस इसका लाइट मोड ऑन कर सकते हो, जो कि एक अच्छी चीज़ है गाइस। पहले ही आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा था, अब फाइनली वापस आ चुका है। बाकी गाइस इससे आप लोग अपने फोन की परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हो, बट इससे बैटरी लेवल भी थोड़ा सा ड्रेन हो सकता है। बट ये गाइस पहले से ज़्यादा वेल ऑप्टिमाइज हो चुका है। उसी के साथ गाइस यहाँ पे टाइमर्स भी वर्क कर रहे हैं और एक जगह से शिफ्ट हो जाते हैं। मतलब अगर आप लोग पहला वाला ऑन करोगे तो वो डायरेक्ट गाइस लेफ्ट से राइट चला जाएगा और राइट से लेफ्ट। तो इन चीज़ों को भी गाइस फिक्स कर दिया गया है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। और Voice Changer में गाइस ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिली है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो अब गाइस चेकआउट कर लेते हैं कि इसका वर्जन कौन सा है। और अगर आप लोग गाइस इसकी जो APK है वो मैंने TELEGRAM चैनल पे दे ही रखी है, तो वहां से गाइस अगर आप लोग डाउनलोड करते हो तो सेम यही वर्जन आपने इंस्टॉल करना है। अगर इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो आपके फोन में लेटेस्ट अभी कोई भी सिक्योरिटी APK का अपडेट है उसको अनइंस्टॉल करो और ये जो APK गाइस मैंने अपने TELEGRAM चैनल पे दे रखी है वहां से जाके आपने सिंपली डाउनलोड कर लेनी है और इंस्टॉल कर लेनी है। इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फिर से क्लियर कर दूं, अगर इंस्टॉल नहीं हो रही है तो सिक्योरिटी ऐप में जो भी अपडेट है बीटा वाला उसको अनइंस्टॉल कर दो, देन गाइस आपके फोन में इंस्टॉल हो जाएगी ईजिली।
तो डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और ऐसी और वीडियोस के लिए गाइस आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। कोई भी क्वेरी है गाइस नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। और फिर से क्लियर कर दूं, Voice Changer का फीचर उन्हीं फोन्स में वर्क करेगा जिनमें Voice Changer का सपोर्ट है। इन फ्यूचर ऐड हो सकता है, बट अभी तो आपको अगर नहीं मिला है तो आपको ये फीचर भी देखने को नहीं मिलेगा।